देखिएगा आहिस्ते आहिस्ते सभी लोग, जो लोग भी माननीय प्रधानमंत्री और इस सरकार की नीतियों से के, के चपेट में आकर के तंग और तबाह हो चुके हैं, वो सब लोग ऐसे गठबंधन के साथ रहेंगे कि वो तमाम लोग, व्यक्ति, समूह, जो लोग भी भारतीय जनता पार्टी के कुचक्रों को समझ गए हैं और इनके परेशान करने वाले जुमले से लेकर के आर्थिक नीतियों को समझ गए हैं, वो सभी लोग हम लोगों के साथ आकर के यह निर्णायक संघर्ष में शामिल होंगे।
आप देख रहे हैं News4Nation, में आपके साथ अभिजीत सिंह। बीजेपी ने एक बड़ी बदलाव की है। जी आपको बता दें कि bihar विधान परिषद का नेता प्रतिपक्ष हरीश सहनी को बनाया गया। जिस तरह से बात करें कि जो बीजेपी है जो ए टू जेड फॉर्मेट में काम करते दिख रहे हैं, जहां एक तरफ जो उच्च सदन की नेता नेता प्रतिपक्ष हरीश सहनी को बनाया गया है, तो वहीं पर तो bihar विधानसभा का जो नेता प्रतिपक्ष हैं वो विजय सिन्हा है। तो कहीं ना कहीं ए टू जेड के फॉर्मेट में बीजेपी दिख रहा है। इसी बात करने के लिए हमारे साथ हैं कांग्रेस के विधायक दल के नेता डॉक्टर shakeel ahmad khan। सर, कैसे देख रहे हैं, अब सहनी समाज को भी लुभाने की कोशिश किया जा रहा है बीजेपी की तरफ से?
अच्छा, तो भारतीय जनता पार्टी जो चाह ले, पतन के दिन चुके आ गए, जो चाहे जैसे चाहे, आम जनता और हर जात और समुदाय की जनता उससे उब गई है। हर जो निवासी है bihar का और देश का, चाहे वो जिस किसी भी जातीय समूह का हो, पेट में आग तो उसके भी लगी हुई है ना, उसके भी पॉकेट में तनख्वाह नाम की कोई चीज़ नहीं आती, पैसे नहीं आते हैं। मजदूरों को जितना कमाना चाहिए उतनी मजदूरी उसको नहीं मिलती है। डिग्री होल्डर्स नौजवानों की तादाद करोड़ों करोड़ में हो चुकी है। तो इन सब हथकंडों से कुछ तो होने वाला है नहीं।
जिस तरह से बात करें कि Mukesh Sahani भी एक सहनी समाज के लिए यात्रा में निकले हुए हैं और कह रहे हैं कि जो सहनी समाज हमारे तरफ है, तो क्या आपको लगता है कि Mukesh Sahani भी I.N.D.I.A गठबंधन में आना चाहिए?
मैं तो सिर्फ एक ही बात कह रहा हूं, आप देखिएगा आहिस्ते आहिस्ते सभी लोग, जो लोग भी माननीय प्रधानमंत्री और इस सरकार की नीतियों से के, के चपेट में आकर के तंग और तबाह हो चुके हैं, वो सब लोग ऐसे गठबंधन के साथ रहेंगे जो गठबंधन उनको न्याय, सामाजिक न्याय, सामाजिक एकता और यह जो आर्थिक गुलामी चल रही है उससे निकालने का और निजात का रास्ता देंगे।
तो क्या आप लोग Mukesh Sahani को भी बुलाइएगा अपने साथ?
मैंने एक लंबी बात कही है कि वो तमाम लोग, व्यक्ति, समूह, जो लोग भी भारतीय जनता पार्टी के कुचक्रों को समझ गए हैं और इनके परेशान करने वाले जुमले से लेकर के आर्थिक नीतियों को समझ गए हैं, वो सभी लोग हम लोगों के साथ आकर के यह निर्णायक संघर्ष में शामिल होंगे ताकि 2024 में यह अधिनायकवाद जाए।
एक और सवाल लेंगे, जिस तरह से कहें कि तीसरी बैठक मुंबई में होने वाली है आप लोगों की विपक्षी एकता का, इसमें ऐसे में एक भाकपा माले के विधायक हैं जो मांग कर दिए हैं कि नीतीश कुमार को संयोजक बनाना चाहिए, इस तीसरी बैठक में फाइनल हो जाना चाहिए कि नीतीश कुमार, क्योंकि विपक्ष को एकजुट करने की अगुवाई नीतीश कुमार ही ने किया था।
नहीं, जो आप कह रहे हैं विपक्ष की अगुवाई कह लीजिए, विपक्ष में हर जगह जाकर के नीतीश कुमार जी ने अपना एक अहम कलीदी रोल प्ले किया है, इससे कोई इनकार नहीं करता। पहली बैठक ही patna में हुई, उसके दूसरी बेंगलोर में और महाराष्ट्र में होने जा रही। लेकिन ये तमाम फैसले हमसे ज़्यादा अक्लमंद और लोग और ज्ञानी गुनी लोग वहाँ बैठे हैं ना, जिन जिनको देश की समझ है, वह लोग फैसला करेंगे तो यह फैसला वहाँ होगा और जरूर होगा।
लेकिन आप bihar से हैं, bihar कांग्रेस के नेता हैं, तो आप क्या चाहते हैं कि नीतीश कुमार को संयोजक बनाना चाहिए?
मैं मैं राजनीतिक मामले में ज्योग्राफिकली खुद को बांधने का व्यक्ति नहीं हूँ। कांग्रेस पार्टी एक नेशनल पॉलिटिक्स में रहती है, तो मैं राजनीतिक तरीके से हो, सामाजिक तरीके से हो, bihar का भला हो, bihar के व्यक्तियों का भला हो, ये मैं हमेशा चाहता हूँ, ऑलवेज चाहूँगा। लेकिन नीति निर्धारण के लोग जो हैं, सब लोग इकट्ठे मिल रहे हैं, वो लोग जो भी फैसला करेंगे हम लोग मान होगा।
लेकिन एक आपने भी बोला कि अगुवाई का या पहले बैठक bihar में हुआ नीतीश कुमार ने, लेकिन तो
अच्छा, जो बात जो बात बोला उसको फिर दोबारा दोहरा देते हैं। नीतीश कुमार जी ने पूरी मेहनत और ईमानदारी के साथ वो गठबंधन को बनाने में एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले किया। खुद गए, हर जगह गए और फिर डेट फिक्स करके patna में सबको बुलाया, तो एक बहुत अहम रोल प्ले किया, इससे कोई इनकार नहीं कर सकता है। और पूरे देश में एक माहौल भारतीय जनता पार्टी के नीतियों के खिलाफ बनाने में राहुल गांधी जी ने माहौल बनाया, उसी तरह से दूसरे अन्य लोगों ने निभाया, सबने अपने अपने राज्यों में और देशव्यापी तो राहुल गांधी ने बनाया माहौल। तो सब लोग वहां इकट्ठा है ना, सब बड़े नेता हैं, ज्ञानी गुनी लोग हैं, तो ये लोग चीजों को तय करेंगे और अच्छा ही तय करेंगे।
चलिए, ये थे हमारे साथ कांग्रेस के विधायक दल के नेता डॉक्टर shakeel ahmad khan. इन्होंने तमाम सवालों का जवाब दिया। इस तमाम खबरों को बने रहे News4Nation के साथ। नमस्कार।